तो हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत अपने चैनल में जिसका नाम है Let's Hack the Programming और मैं हूँ अनो निगा तो जैसे कि हमारे प्रेविज लेक्ट्चर चर रहे थे वाई वाई क्रेकिंग को लेकर तो उनने क्या किया थे मैं आपको इश्थाध करना है तो आज हम बात करेंगे जो हमारे नेट्वर्क होते हैं encryption के WEP और WPA और WPA2 तो उनको हमें कैसे क्राइक करना है तो हमारा जो प्रीकनेक्शन अटैक का था जो मैंने आपको बताया तो वह हमारा यहां तक complete हो चुका है जिसमें मैंने आपको packet sniff करने बताया तो करना चुका था तो हम गेंडिंग अक्साइस के अब चलेंगे तो गेंडिंग अक्साइस में आप को मैं क्यास कहूंगा कि जो हमारा सबसे पहली इंक्रिप्शन है डबली एपी तो डबली एपी को उनको sniff करना सिखा था तो उस नहीं डाटा के अंदर उन्हीं पैकेट्स के अंदर हमें पास्वड मिलेगा डबली एपी इंक्रिप्शन वाइफ आईगा तो अगर आपने वह लेक्चर नहीं देखा तो आई बटन दो उस लेक्चर का भी लिंक दे दूँगा आप एक बार जाके वहां पर देखी कि हमने packet sniff कैसे कीये थे तो जैसे हमने packet sniff किये थे उसके अंदर हमें एक पास्वड की हमें मिलेगा जैसे कर आपको सिंपल बहुत बहुत कि जब भी कोई मुबाइल एक डाटर से कमिनिकेट करता तो उसके साथ data packets के साथ एक १ को को भी करता है अगर हमने पैकेट की सिर्फ की है तो email यह कि मिल जाएगी रोफ जाएगी तो उन्हीं पैकेट का यूज करके हम WTOE वाइफाई को क्रेक कर सकते हैं तो आई होप को समझ आगए होगा तो हम इसका практи likely करते हैं एपनी computer की screen पर जाने सेidamente वीडियो का लाएक जरूरर करें चैनल को subscribe जरूर करें प्लैका लाएकन भी एक बर प्रेस करके जाहिए ताक कि आपको आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल पाएं तो चलते हम अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर तो जैसे कि आज हम WP Wi-Fi को क्रैकिंग करने वाले तो जैसे आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने WP मेरे ना मेरे पास एक Wi-Fi connection है जो की आप ये स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसका नाम है Don't Connect I Am Virus तो मतलब ये जो Wi-Fi connection है actually मैं मेरा ही है तो मैं अपने ही Wi-Fi को मैंने आपको दिखाने के लिए WP की security में इसको चेंज किया है हम इसको crack कैसे कर सकते हैं हाला कि आज कर इस security को कोई यूज नहीं करता है WP 2 और WP को यूज करते हैं तो उसकी cracking में आपको आने वाली lectures में बता दूँँगा तो हम इसको crack कैसे करेंगे ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि अगर आप इसको crack करना आपको आ गया तो आप WP 2 की security को भी आराम से crack कर सकते हो तो अब हम इसको कैसे crack करेंगे तो हम start करते हैं तो हमें सबसे पहले क्या simple अगर आपने पहले lectures देख रखे हैं तो आज हम simple command का use करेंगे जैसके हमने आपको previous lecture में बताया था कि हमें इसको जो packet को है उसको sniff करना पड़ेगा इस connection के packets को तो इसके connection को packet को sniff करके हमें एक अपनी जो हमारी hard disk के अंदर उसको store करना पड़ेगा में राइट करना पड़ेगा तो ठीक है तो हम उन packets में से इसका Wi-Fi password आपको निकालके में दिखाऊंगा तो हम सबसे पहले क्या करेंगे हमें एक command का use करना है aero dump ng और space space band और band के बारे में मैंने आपको बता दिया था कि आप कौन से band को scan करना चाहते है तो उसके क्या क्या आपको यहां पर commands देने पड़ेंगे जैसे मैंने को मेरे को simply 2.4 और 5.1 GHz दोनों band को यहां पर scan कराना है अपने aero dump में तो मैं command यहां पर लगाऊंगा abg और उसको हमें काम पर करना है wlan 1 में तो हम इसको wlan 1 में scan कराएंगे band हमने दे दिया wlan हमने दे दिया कि हमें कौन से interface पर इसको scan कराना है और हमने जो हमारे program का नाम था aero dump angi वो हमने लिख दिया simply हम अब हमें करना गया इसको हम एंटर करते हैं और एंटर करने के बाद हमारे पास जितने भी 2.4 के और 5.1 बैंड जितने भी हमारे आसपास connection होंगे वो हमें show करा देदा तो यहां पर अभी मेरा ही wifi है तो इसको connection आपको यहां पर show होगा तो यहां पर दूसरी window open करने के बाद हमें जो हमारे router का था वो हमें mac address मिल चुका है channel मिल चुका है कि हमें कौन से channel पर उसको scan कराना है उसका नाम आपको मिल चुका है कि आप उस wifi का नाम का है और उसकी जो encryption हमारे पास आ चुकी है WEP तो हमें WPE wifi को crack करना है तो simple हमें क्या करना है यहां पर इसके packet को sniff करना है मतलब हमें इसके packets को sniff करके write करना है तो उसके लिए हम command का use करेंगे aero dump mg-bssid bssid हमें देनी पड़ेगी तो bssid मेरी यहां पर आप यह देख सकते हो हमारी bssid है इसको मैं यहां पर simply copy करूँगा इसको copy करने के बाद मैं यहां पर इसको paste कर दूँगा ठीक है paste करने के बाद हमें डैस डैस चैनल देना पड़ेगा क्योंकि कौन से चैनल पर है यह तो हमने यहां पर चैनल देना पड़ेगा चैनल हमारा इस टाइम यह चैनल 3 पर चला तो हमें चैनल 3 देना पड़ेगा उसके बाद इसको write कराना है हमने तो dash dash write और किस नाम से कराना है वह मैं दे देता हूँ hack के नाम से hack के नाम से write कराना है और हमें interface का नाम देना पड़ेगा कोंसे interfereस पर कराना है मेरा interface था wlan1 तो हमें इसको जैसे ही write कराएंगे तो हमारे जो packets थे वो sniff होने start हो जाएंगे इस network पे और वो write होने start हो जाएंगे तो इसके बाद हमें एक command का use करना पड़ेगा वो मैं आपको बता देता हूँ आप यहां पर देख सकते हैं बीजी network नहीं है इसको कोई connect नहीं है तो डाटर ट्रांसफर नहीं कर रहा है यहां पर जीरो है तो इसका यूज करने के लिए उसके लिए प्रक्राइब करना उसके लिए एक command है तो इस command का हम use करेंगे उसको कहते हैं fake authentication मतलब हमें इस जो wifi रहेगा इसके पास एक request भेजनी है अपने इस Linux मिशीन से कि मैं भाई तिरसे connect होना चाहता हूँ मेरे को connect कर वो जैसे उसकी request को de-accept करेगा तो वो data transfer करेगा तो उन data transfer में एक बार वो अपनी password की को match करके देखेगा तो हम उन packets को sniff कर लेंगे और हम पैकेट को sniff करने के बाद हम उन में से जो password किया है वो निकाल लेंगे मतलब अभी इससे आप देख सकते हो यहां पर 0Ri data मतलब इस पे अभी कोई काम नहीं करता तो हम इसकी password की नहीं निकाल सकते तो हम इसकी password की कैसे निकालने है उसका एक method है मैंने आपको बता दिय हमें fake authentication करने है तब यहां पर data transfer बहुत जाद हो जाएगा तो उसके बाद हमें उन में इस data निकालना है उसके उसको यूज करेंगे ARP packets का तो ARP packets का हम कैसे यूज करेंगे मैं आपको बता देता हूँ तो हमने fake code दे दिया है उसकी value हम 0 डाल देंगे तो fake code देने के बाद हमें iPhone A तो iPhone A का मतलब हमें attack की mac address रहेगा वो हमें simply यहां पर copy करना है तो हमारा attack का mac address है वो हमारा यह है हम इसको यहां पर copy कर देंगे तो इसको copy करने के बाद हमें dash h command लगाने हो और यहां पर आपको अपना mac address देना मतलब जिस device से आप इसको connect करना चाहते हो उसका mac address देना पड़ेगा mac address आपको simply कैसे करना है मैंने पहले क्यों है अपना mac address को पी तो मैं एक बार फिर भी आपको उता देता हूँ अपने अपना mac address कैसे निकालना है अपना mac address निकालने के लिए अपने simply iwconfig का यूज़ करना है iwconfig का यूज़ जाज़े आप करोगे तो wlan 0 का यह हमारा interface है इसका हमें mac address दिए तो इसका mac address निकालने के लिए हम करेंगे ifconfig तो इसका हम run कर देंगे और हमारा यहां पर जो हमारा wlan 0 का mac address यह आप यहां पर देख सकते हो यहां पर आ चुका है तो इस mac address को हमें copy करना है तो इसके mac address को हम copy करेंगे जैसे यहां पर है यह आप यह देख सकते हो यहां पर है 1,2,3,4,5,6 तो हमें 6 डिजिट का अपना mac address यह तो हम यहां से 6 डिजिट अपने यहां से copy कर लेंगे तो हमें यहां पर करना है इसको paste और इसको paste करने के बाद जितने भी इसके बीच में यह हमें यह हटा के इसको यहां पर यह लगाना पड़ेगा तो हम इसको यहां पर इस सब को change कर लेंगे तो हमें यहां पर अपना mac address इसको दे दिया है तो उसके बाद हमें कराना है wlan1 पर तो अब मैंने आपके बाद सारी command आपको शो करा दिये कि हमें कौन सी command का यूज़ करना है तो मैं एक बार आपको फीट से समझा जीता हूं ता कि आपको याद रहे हमें यह रिप्ले एंजी का यूज़ करना है फेक ओथ के लिए हमने वैल्यू डाल दी है हमने आइफ़न एक का यूज़ किया है अटेक का mac address यहां पर दिया है और आइफ़न एच में हमने अपना mac address दिया कि हमें इस वाले आटेक की जो mac address है इस पर आटेक करना है फेक authentication का इस mac address से और वो कहां पर कौन से इंटरफेस पर रहेगा डबलियू लेन बन पर हम इसको जैसी एंटर करेंगे तो हमारा यहां पर यहां पर फेक ओध है वो request जा चुकी है तो हमारी जैसे यहां पर fake auth की request जा चुकी है आप देख सकते हो कोई error नहीं आया और वो successfully done हो चुका है तो इसके बाद हमें ARP packets send करने पड़ेंगे इस router को कि ताकि वो हमें जो हमारी यहां पर data ही यह है इसको increase कर सके जिसे हमें packets मिल सके इस wifi के तो हमें ARP packets से इसको send करने हैं तो ARP packets से हमने आप हमें fake authentication जो हमारा था वो complete हो चुका है अब हमें fake और fake sorry ARP packets send करने हैं तो ARP packets send करने के लिए हम use करेंगे air replay ng dash dash ARP replay और उसके बाद hyphen b यहांपे हमें देनी है bßsid जो router की bsidsid है जो उसके router का MAC address है हमे मेंrou MAC address देना पड़ेगा यहांपे तो हम मैक address भीने यहां पर दे दिया और उसके बाद hyphen h में जो हमने अपना mac address दिया तो वह देना पड़ेगा जिसे कि हमारे Mac अडर्स से तो एक बार हम इसको दुबारा चेंज कर देते हैं तो मेरा जो MAC address था वो मैं यहाँ पे देता हूँ जो मेरा MAC address था था यहाँ आपके सामने लिखा था तो मैं इस MAC address को simply copy करता हूँ और वहाँ पे paste करूँगा तो मैंने यहाँ पे अपना MAC address इसको दे दिया है मतलब हमें ARP packets उसको send करने है इस वाले MAC address पे और इस वाले MAC address से send करने है और WLAN1 पे जैसे मैं इस command को enter करूंगा यहां पर जो data का column है वहां पर increase होना शुरू हो जाएगा data जिसे हमें packets मिल सके sniff कर रहे हैं यहां पर वो packets हमें मिल सके तो उन packets के जरीए हम WEP की security को crack करेंगे तो मैं इस command को simply यहां पर रन करता हूं और जैसे इसको run करूंगा वहां पर जो data column है data के उसमें section में है वह increase होना start हो जाएगा आप देखते रहना यहां पर थोड़ा time ले सकता है तो थोड़ा wait कीजिए तो जैसे यहां पर send होने start हो चुके है तो वहां पर data भी increase होना start हो जाएगा तो जैसे कि हमने काफी सारे packets से जो वह sniff कर लिये थे तो अब हमने उनी packets में से data निकालना है तो हमने वह किये थे hack के नाम से तो एक बार हम देख लेते हैं कि वह कहां पर send हुआ है तो जैसे कि हमारे यहां पर hack के नाम से काफी सारे directories आचुकिया files है हमारी इस इत्राक्षिव में hack01.cap के नाम से है .csv के नाम से तो हमें सिर्फ यह file यूज करनी है hack01.cap के नाम से तो हम इस file को कहां पर open करेंगे हमें इसे करना है air crack इसे को उपन करेंगे और उसके बाद इस file का नाम दे देंगे जो की है hack.cap के नाम से तो जैसे हम इस file का हमने नाम है यहां पर दे दिया हम जैसे इसको run करेंगे तो यूज करने के बाद ही इस की जो wifi हम को टेस्टिंग करना श्टार्ट कर देग और हमने packet sniff किये थे तो जैस आप आप देख सुपते हो हमारे पस WiFi का पास्वर्ड आ चुका है, similarly विए सहने, जुका है हमां family पास्वर्ड है नुए 9 तो जैसे विए यह वाई फाइय पर हम से टेश्ट करके देखें कि यह की लगे गी यहैं नहीं जैसितन आफ़ यह था किनेक्ट करेंगे और किनेक्ट करने पर हम इसके अथे इंटिकेशन की यहां पर डाल के देखेंगे जो हमारे पास आही थी 1122 मैं यहां पर कीवरी डालूंगा से 1122-3344-55 तो मैं एक बार आपको शो भी करा जिता हूं कि मैंने वही पासवड डाला है 1122-3344-55 हम इसको जैसे ही करेंगे तो हमारा जो पासवड था वो यहां पर लग गया और हमारा वाइफाई भी कनेक्ट हो चुका है यह आप देख सकते हमारा वाइफाई कनेक्ट हो चुका है